हे दोस्तों, मेरा नाम है सुभोजित, स्वागत करता हूँ सबका एक और न्यू वीडियो में। और आज मैं आप लोगों के सामने अनबॉक्स और रिव्यू लेके आया हूँ एक प्रोडक्ट का, जो कि आता है nikon की तरफ से। तो ये जो है एक lens है nikon का, that is Nikon 85mm f1.8। So ये जो lens है ना, ये मेरे फुल फ्रेम कैमरे के लिए है, जो कि है मैंने अभी जस्ट परचेज़ किया है nikon का d780। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, मैं आई बटन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर जो है उसके वीडियो को देख सकते हैं। सो, आज हम लोग बात करेंगे इस lens की, इसको अनबॉक्स करेंगे और देखेंगे कैसे क्या क्वालिटी आती है। ऑल्दो ये जो lens है बहुत पुराना lens है, बहुत टाइम से जो है लोग यूज़ कर रहे हैं और ये फुल फ्रेम के लिए सबसे बेस्ट lens है nikon, अगर आप D S L R use करते हैं तो। सो, इसको जो है आज हम लोग अनबॉक्स करेंगे और कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की बात करेंगे और लास्ट में जो है मैं इससे कुछ इमेजेस जो है आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जो मैंने इससे क्लिक किए हैं। और इसके जो कुछ कंटेंट्स हैं मैंने जो है कम्युनिटी पे भी डाले थे, फ़ोटोज़ जो है एक कपल फ़ोटो शूट मैंने इससे किया था और उसका कलर करेक्शन करके जो मैंने डाला था। तो आज जो है पूरा वीडियो इसी के ऊपर रहेगा। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को जो है लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा, जिससे कि अगर मैं ऐसे और नए वीडियोस लेके आता हूँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के। जो पहला टेक्निकल स्पेसिफिकेशन है वो ये है कि इसकी जो फोकल लेंथ है वो 85mm की है। तो अगर आप इसको फुल फ्रेम सेंसर में यूज़ करेंगे तो आपको 85mm मिलेगा और अगर आप इसको क्रॉप सेंसर में यूज़ करेंगे तो 1.3x crop के साथ जो है ये जूम आउट हो जाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं इसकी मैक्सिमम अपर्चर की। तो मैक्सिमम अपर्चर जो है वो f1.8 है और जो मिनिमम अपर्चर है वो जा सकता है f16 तक, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है। इसमें जो है नाइन एलिमेंट्स के साथ आता है और नाइन ग्रुप्स के साथ जो है ये आता है और इसके जो ब्लेड्स है वो सात ब्लेड के साथ आता है, जिससे कि आपको इसमें बहुत अच्छी सी क्लैरिटी मिलती है। उसके बाद अगर बात कर ले इसके हम वेट की, तो वेट जो है वो सिर्फ और सिर्फ 350 ग्राम्स का है, जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। और इसकी जो lens जो है हमारे, उसका जो डायमीटर है फिल्टर का वो जो है 67 mm का है। तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो आपको कभी भी इसका यूवी फिल्टर अगर लेना पड़ा तो आपको जो है 67 mm का जो है फिल्टर साइज़ का आपको लेना पड़ेगा, जो कि आपके काम आएगा। सो, ये जो है आ, मेरा जो पैकेज है वो जनवरी का है, आप ये देख सकते हो, इसमें जो है लिखा हुआ है जनवरी का। और इसमें जो आपको दो साल की जो है वारंटी मिल जाती है nikon की, जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो जल्दी से इसको ओपन करते हैं और देखते हैं अंदर क्या क्या कंटेंट आता है, फिर मैं आपके साथ इमेज जो है वो शेयर करूँगा। देख सकते हो बॉक्स जो है वो कुछ ऐसे कंटेंट में आता है। ये जो है कलर थोड़ा सा गोल्डन कलर टाइप जो है ना बॉक्स आता है, जो कि पहले से nikon का आते आ रहा है। और आप ये देख सकते हो nikon की यहाँ पर बैजिंग की हुई है और यहाँ पर जो है nikon का सील लगा हुआ है इसमें। और ये जो है nikon का lens है A F S Nikkor eighty five M M F one point eight. ये जो है जी वर्जन है, इसमें आपको दो साल की वारंटी मिल जाती है और इसमें साफ साफ लिखा हुआ है ये जो प्रोडक्ट है वो सेल करने के लिए है इंडिया में। और यहाँ पर जो है हल्का सा 85mm भी लिखा हुआ है। इस साइड में जो है आप ये देख सकते हो कुछ कंटेंट्स के बारे में दिया हुआ है। ये जो है जनवरी का पैकेज है और ये जो है इसका फिल्टर अटैचमेंट साइज़ है वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ सिक्सटी सेवन एम एम का। इसमें जो हुड लगता है वो लगता है एच बी सिक्सटी टू और केस जो है वो इसके साथ जो अवेलेबल है वो है C L one zero one five. Case के बारे में अगर आप पूछना चाहेंगे तो मैं बताता हूँ, केस जो है इसके अंदर एक पाउच मिलता है, उसका जो है नंबर है ये।
इस साइड में जो है कुछ नहीं लिखा है, इंपोर्टर्स के बारे में जो है लिखा हुआ है और इसका जो रेट है वो इसमें डिस्क्राइब किया हुआ है। जो रेट है वो है thirty thousand four hundred fifty, but मुझे जो है इतने का नहीं मिला है ये। मैंने जो है इसको परचेज़ किया है शोभा फोटो स्टूडियो से और वहाँ से जो है मुझे एक ह्यूज डिस्काउंट में मेरे को मिल चुका है ये twenty six thousand five hundred rupees में। तो जो है एक अच्छा खासा जो है डील मुझे मिल गया है। तो अगर आपको कुछ परचेज़ करना है और अगर आप भोपाल से हैं तो आप शोभा फोटो स्टूडियो को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उनका जो कॉन्टैक्ट डिटेल है वो मैं नीचे DESCRIPTION में दे दूँगा। और दूसरी चीज़ ये, अगर आप इसको अमेज़न से भी परचेज़ करना चाहते हैं तो जो एफिलिएट लिंक है वो मैं दे दूँगा। आप अगर वहाँ से परचेज़ करेंगे तो मेरे चैनल को थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी। और इस साइड की अगर हम लोग बात करते हैं तो कुछ भी नहीं है। तो ऊपर जो है सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं बॉक्स जो है कुछ ऐसा दिखता है। इसमें भी सेम वही बैजिंग और वो किया हुआ है, 85mm लिखा हुआ है। तो nikon का जो है इसको मैं निकाल लेता हूँ। तो ये जो है इसका सील है, इसको निकाल के हम लोग को ऐसा निकाल लेना होता है। और निकालने के बाद सबसे पहले आप ये देख सकते हो इसमें जो आपको मिल जाता है एक पाउच। तो ये जो है इसका कैरिंग बैग है जिसके बारे में मैं बात कर रहा था। तो इसमें जो है इसको भी निकाल कर देख लेते हैं इसकी क्वालिटी कैसी है। तो इसको निकालने के बाद आपको जो है ये पाउच मिल जाएगा। तो पाउच जो है वो कुछ ऐसी क्वालिटी का है। इसमें जो है nikon भी लिखा हुआ है। और ये जो पाउच है वो कुछ ज़्यादा खास होते नहीं है। अगर इसकी जगह पर nikon कुछ हार्ड केस टाइप में दे तो कुछ समझ भी भी आए बात। पर ये वाले जो पाउच है वो मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते, पता नहीं क्यों। और क्वालिटी भी इतनी अच्छी होती नहीं है इसमें lens रखने लायक। बस lens को जो है प्रोटेक्ट करता है डस्ट से, बट आ, कोई भी अगर आपको बाहर से डैमेज होगा, कहीं से भी आपका lens हल्का फुल्का भी लग जाता है तो ये उसको नहीं बेयर कर पाएगा। तो ठीक है, अब दे रहा है nikon अपने को तो अच्छी बात है। उसके बाद बात कर लेते हैं अंदर। इसके अंदर हम लोगों को मिल जाता है ये lens, इसके बारे में बात करेंगे। और देखते अंदर क्या मिलता है हम लोगों को। एक मैनुअल मिल जाती है हम लोगों को पूरी पूरी, आप ये देख सकते हो। बहुत मोटा सा जो है मैनुअल है जिसमें पूरी रामायण लिखी हुई है इसके बारे में। तो ये आप पढ़ के जो है ज्ञान ले सकते हो। और अंदर और क्या है, अंदर जो है इसकी वारंटी कार्ड है। तो आप ये देख सकते हो ये जो है इसका वारंटी कार्ड है। वारंटी कार्ड भी मिल जाता है इसके साथ और बिल जो है वो तो आपको मिलता ही है। तो बॉक्स को साइड में रख लेते हैं और बात कर लेते हैं lens की। तो lens जो है वो कुछ ऐसे कवरिंग में आता है प्लास्टिक। तो इसको जो है निकालने के लिए हम लोग को ऐसा ऊपर की तरफ खींचना पड़ता है और आप ये देख सकते हैं निकल जाता है। तो सबसे पहले जो है इसमें अगर बात कर लें हम लोग तो इसकी हुड की अगर बात कर लें तो आप ये देख सकते हो हुड जो है ये वाला है। इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ। और फर्स्ट इंप्रेशन जो है हुड का वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे मटेरियल का बना हुआ है। आप क्वालिटी देख सकते हो कितनी ही ज़्यादा अच्छी है। इसमें जो ये टेक्सचर जो बना हुआ है बहुत अच्छा लग रहा है। ये यहाँ पर बताया भी गया है कि आपको यहाँ से जो है इसको लॉक करना है और लॉकिंग मैकेनिज्म जो है वो भी हम लगा कर देख लेंगे। जो हुड का साइज़ है वो भी मैं आपको बता चुका हूँ। और nikon का ये जो है लगता है इसमें एच बी सिक्सटी टू और इसमें साफ साफ लिखा हुआ है मेड इन, समझ गए ना आप। तो ठीक है, इसको रख लेते हैं और बात कर लेते हैं lens की। तो ये जो है आज हमारा हीरो है, इसको हम निकाल लेते हैं।
ये मैंने निकाल लिया है। तो आप lens को देख सकते हो, कुछ ऐसा दिखता है lens. इसमें जो है आपका फिजिकल ओवरव्यू कुछ ऐसा है। इसमें हम लोग बात कर ले तो सबसे पहले आप ये देख सकते हो यहाँ पर जो एक पॉइंट दिया हुआ है जिसे हम कैमरे में इसको लगाते हैं उसका पॉइंट है। और ये जो है आपका डिस्टेंस बताता है। तो इसमें जो है Nikkor A F S Nikon Nikkor 85mm F one point eight से जो है चालू होता है और जी lens है, इसके बारे में DESCRIPTION ये दिया हुआ है। यहाँ पर जो आपको बटन मिल जाता है मैनुअल फोकस और ऑटो फोकस और मैनुअल, सिर्फ मैनुअल फोकस का टॉगल करने के लिए। तो इसको आप टॉगल करके मैनुअल या ऑटो या तो मैनुअल फोकस कर सकते हो। ये जो है आपका फोकसिंग रिंग है जिसको आप घुमा के जो है इसको फोकस कर सकते हो कंटेंट को। तो आप ये देख सकते हो अभी जो है बहुत ज़्यादा टाइट है और ये जो है बहुत ज़्यादा घूम रहा है, इतना ज़्यादा घूम रहा है फोकसिंग के लिए। तो आप देख सकते हो ये 0.8 से चालू हो रहा है और जा रहा है टोटल इन्फिनिटी तक। तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। और आप ये देख सकते हो इसमें जो है कुछ कुछ कंटेंट्स और दिए हुए हैं। तो ओवरऑल जो है क्वालिटी बहुत अच्छी है nikon की। ये जो है ऊपर वाला जो केसिंग है इसको निकाल के भी एक बार देख लेते हैं lens. तो आप ये देख सकते हो ये जो है पूरा lens है, इसका जो फिल्टर थ्रेड है वो भी इसमें लिखा हुआ है, आप ये देख सकते हो 85mm जो है इसमें लिखा हुआ है और A F S Nikkor Nikon जो है इसमें लिखा हुआ है। तो lens देख सकते हो कितना ही क्लीन जो है एकदम नया लग रहा है। और lens जो है 50 mm से मुझे थोड़ा सा बड़ा लग रहा है और थोड़ा सा हैवी भी है, 350 ग्राम्स का। तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। सबसे पहले एक काम और कर लेते हैं, हम जो इसका हुड भी लगा के देख लेते हैं lens जो है कितना बड़ा हो जाता है। तो हम जो है यहाँ पर इसको फिक्स करेंगे। तो यहाँ पर जो पॉइंट दिया हुआ है इसका, इसको हमको लगाना है यहाँ पर, और लगाने का देख ये जो साउंड है इससे ये फिक्स्ड हो गया है, तो ये बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है, जो कि बहुत ही एक अच्छी चीज़ है। और इसको लगाने के बाद आपका lens देख सकते हो कितना बड़ा हो जाता है, ये लगभग अराउंड इतना जो है ये हो जाता है। इसको जो है एक बार बॉडी पे भी लगा के देखेंगे हम। सो, ये जो है मेरा कैमरा है nikon का d780, जो कि मैंने जस्ट एकदम न्यूली परचेज़ किया है 15 दिन पहले ही। तो सबसे पहले जो है मैं इस lens को इसमें लगा के आपको दिखा देता हूँ कि कैसा दिखता है। और ये जो lens है इसमें लगा हुआ है वो है ट्वेंटी फोर वन ट्वेंटी जो इसका किट lens आता है वो। तो इसको जो है मैं आपको एक बार लगा के दिखा देता हूँ कि कैसा लगता है ये। तो इसको लगाना बहुत ही ईजी है। सबसे पहले आपको इस चीज़ को हटा लेना होता है। और बॉडी को कभी भी आप ओपन करते ना तो यार ऐसा उल्टा करके ओपन क्या करो, क्योंकि ये तो डस्ट जो है अंदर चले जाता है। और इसको रख के फिर इसको जो है वाइट पॉइंट से वाइट पॉइंट को मिला के बस ये आपने लगा दिया, ये आ गया। और आप ये देख सकते हो बॉडी जो है ऐसी कुछ दिखती है 85mm लगाने के बाद। और ये जो है आप देख सकते हो ये जो है nikon का twenty four one twenty M M वाला जो lens है। तो दोनों में जो है आप ये देख सकते हो ज़्यादा कोई डिफरेंस है नहीं, लगभग अराउंड सेम ही लेंथ के हैं। पर यह है कि इसको जब आप जूम आउट करोगे तो ये जो है बहुत ज़्यादा एक्सटेंड हो जाता है, इतना ज़्यादा एक्सटेंड हो जाता है, जबकि वो जो है इतना ज़्यादा एक्सटेंड नहीं होता है। वो जो है प्राइम lens है तो वो फिक्स रहता है। तो ये एक अच्छी चीज़ है। तो अब जो है मैं आपके साथ इसका जो है शेयर कर देता हूँ सारे इमेजेस जो मैंने शूट किए हैं, आप उसको एंजॉय कीजिए।